जाते हैं चुनाओ की रन्निती में चुनाओी उम्मिद्वार किस तरह से मतदाता को गुम्रा करकर अपने जेबे गर्म करते हैं या यू कहें पार्टी की टिकड जिस उम्मिद्वार को मिलती है उस उम्मिद्वार की निकल पड़ती है जैसा की एक लोगसबाक शेत्र में लगबग दो जिल्ला परिशद और पांच नगर परिशद और आठ से दस नगर पंचायते आती हैं अब यहां दर्शकों के जहन में सवाल होगा कि हम आपको यह क्यों बता रहे हैं जैसा की दो जिल्ला परिशद इन में होते हैं 15 विभाग याने एक लोगसबाक शेत्र में 30 मुख्य कारीकारी अधिकारी इन विभागों में विराजीत होते हैं ठीक इसी प्रकार 5 नगर परिशदों के 55 विभागों के मुख्य कारीकारी दिकारी होते हैं ऐसे ही नगर पंचायत के भी विभाग प्रमुक होते हैं अब इन मुख्य अधिकारियों से पार्टी टिकट मिलने में पार्टी टिकट मिलने वाले उम्मीदवार को चंदे के रूप में मोटी रकम पार्टी फंड के डाम से वसुली टाती हैं एक लोकसभाक शेत्र में होता है कि अगर हमने उम्मीदवार को मदद नहीं की तो उम्मीदवार हमें मदद नहीं करेगा याने यू कहें चोर-चोर मोसेरे भाई की नतर्च पर ही यहां चुनाओ का चुनाओी लड़ा जाता है इस पूरे मामले में पार्टी टिकट मिलना ही माइने रखता है अगर टिकट है तो उम्मीदवार की निकल पड़ती है क्योंकि जेब से चुनाओ लड़ने में इन उम्मीदवारों को रुपए नहीं लगते और हारने के स्थिती में इनकी टिकट इन उम्मीदवारों की 5 साल के लिए चल पड़ती है यहां है चुनाओी खेल जो की मतदाता सोच पूंचता है चुनाव उमीदवार में काफी खर्च किया है, लेकिन होता है वह मतदाताओ की जेव कहीं, यही मेन और मुख्य वज़़े है कि टिकेट उमीदवार की चुनाव हारने के बावजुत हालत पतली नहीं होती है, यह है इस देश का चुनावी सच, चुनावी संबं झाल झाल